हम बात कर रहे हैं electrostatic potential. जरा सावधान समझिएगा, ये एक चार्ज रखा हुआ है प्लस क्यू, ये एक सोर्स चार्ज रखा हुआ है, सोर्स चार्ज रखा हुआ है। ये भाई साहब अपने चारों ओर एक इलेक्ट्रिक फील्ड बनाते हैं। इन्होंने एक इलेक्ट्रिक फील्ड बनाया, क्या बनाया हमसे मतलब नहीं, इलेक्ट्रिक फील्ड बनाया, आप चाहो तो दिखा दो। ये इलेक्ट्रिक फील्ड बना हुआ है। एक टेस्ट चार्ज यहां पे रखा हुआ है ए पॉइंट पर, क्यू not. ये कहीं से घूम घाम के आए, इनको मालूम नहीं था कि यहां पर चार्ज रखा हुआ है, यहां के बैठ गए। जब एक टेस्ट चार्ज यहां पर आएगा तो इस पर क्या फोर्स लगेगा, नहीं लगेगा? लगेगा। किधर की ओर लगेगा? क्योंकि प्लस ही ले रहे हैं तो रिपल्सिव लगेगा। कितना लगेगा? क्यू नॉट इंटू ई लगेगा ना। अच्छा, अगर ये यहां होते तो तब भी फोर्स लगता क्या? सेम सेम फोर्स लगता। क्यों? इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज हो गई, पोजीशन चेंज हो गई उसकी। यानी कि इलेक्ट्रिक जो पोटेंशियल है किस पर डिपेंड करता है? उसकी पोजीशन पर डिपेंड करता है कि वो किस पोजीशन पे रखा हुआ है। ठीक है, तो जरा देखिए ध्यान से, यानी कि अगर ए से बी तक इसको लेके आना है तो आपको, अच्छा छोड़िए इसको, जरा समझिएगा, क्यू की वजह से आर डिस्टेंस पे पोटेंशियल का फार्मूला क्या होता है? के क्यू बाई are होता है, यानी वो एक one upon four by seven Q Q कर सकते हैं, के कह सकते हैं। यानी और यानी कि इस पॉइंट की दूरी अलग है, इस पॉइंट की दूरी अलग है। तो अगर मैं कहूं potential at A, potential at A, तो आप कहेंगे मान लेते हैं वी ए है और पोटेंशियल पी बना दे रहे हैं एट बी, तो आप कहेंगे वी बी है। ए पर पोटेंशियल ज्यादा है या बी पर पोटेंशियल ज्यादा है? अब इन भाई साहब को यहां से यहां तक आना है और पोटेंशियल गया बढ़, तो अब क्या करना पड़ेगा? इनको वर्क करना पड़ेगा। तो अगर मैं मान लूं कि डब्ल्यू ए बी क्या है, वर्क डन किसके द्वारा है, by A, by Q naught, कहां से कहां तक, by moving, by Q naught in moving from A to B.
तो W A B divided by Q naught, इसी को कहते हैं potential difference, V A V B minus V A, final minus initial. तो potential डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होता है कि किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर कोई चार्ज एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाया जाता है तो उसको वर्क करना पड़ता है। Work per unit charge, charge बोले तो टेस्ट चार्ज को हम उन दो पॉइंट के बीच में potential डिफरेंस कहते हैं, कह सकते हैं। तो हेडिंग डालिए potential, electrostatic potential difference, definition लिखिए electrostatic potential डिफरेंस। तो जरा इसकी डेफिनेशन लिखिए, the potential difference, the potential difference between two points, the potential difference between two points in an electric field, the potential difference between two points in an electric field is the amount of work done, is the amount of work done in moving, in moving, in moving a unit positive charge, a unit positive charge from one point to other, from one point to other, dash करके लिखिए एंड गिवन बाय डैश करिए, ये बना डालिए डायग्राम यहां से यहां तक, ये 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 लिख दीजिए। अभी अभी उसका डेरिवेशन बताया जाएगा, ठीक है। कहीं कहीं पे केवल potential लिख के आ जाए तो कंफ्यूज मत होइएगा, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक है, यहाँ ग्रेविटेशन नहीं है। मतलब केवल potential डिफरेंस आ जाए तभी वही है electrostatic potential डिफरेंस।
ठीक है, इसका यूनिट क्या होगा? अगर मैं इसके यूनिट को लिखूं तो क्या लिख सकता हूं? इसी के आगे जूल पर कूलाम, या इसकी दूसरी यूनिट होगी वोल्ट। आपको याद होगा ये बहुत सारे फार्मूले आपने एलेवेंथ डायमेंशन में पढ़े हैं, और वहां कहा जाता था कि अभी पढ़ लो भैया, बाद में इसके डायमेंशन पढ़िएगा। तो डायमेंशन सबके निकालते जाइएगा, पूछ भी सकते हैं, क्योंकि एलेवेंथ में पूछ नहीं पाए तो ट्वेल्थ में पूछ भी सकते हैं वो, इसलिए ध्यान से डायमेंशन जरूर पढ़ लीजिएगा। हम निकाल नहीं रहे डायमेंशन। तो ये तो हो गया electrostatic potential डिफरेंस। अब लिखिए electric Potential डिफरेंस हटा दीजिए, ये रब कर दें, ये रब कर दें, electric Potential. तो electric Potential और electric Potential डिफरेंस में क्या अंतर है? देखिए electric Potential वही इलेक्ट्रोस्टैटिक ही है। देखिए Potential डिफरेंस में क्या हो रहा था, इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक आप चार्ज को ले जा रहे थे। अब क्या होगा, किस चार्ज को ले जा रहे थे? टेस्ट चार्ज को, क्योंकि चल टेस्ट चार्ज रहा है, वो एक दूसरा जो चार्ज है जो भौकाल टाइट किए है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड बना रहा है, वो स्टेटिक है, इसलिए इलेक्ट्रोस्टैटिक कहा गया है। अब किसी टेस्ट चार्ज को इनफाइनाइट से अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर लाते हैं, इनफाइनाइट से, दोनों में अंतर देखिएगा, electric Potential डिफरेंस में आप इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ही एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जा रहे हैं, electric Potential में आप चार्ज को इन्फिनिटी से लेकर के आएंगे और आप इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर लाएंगे। तो electric Potential डिफरेंस लिखिएगा, the electric potential at a point, definition same वही होगी, केवल चार्ज को इन्फिनिटी से लेके आना है। The electric potential at a point in an electric field is the amount of work done, is the amount of work done in moving, in moving a unit positive charge, a unit positive charge from infinity, from infinity to the point inside the electric field, from infinity to the point inside the electric field, and given by V is equal to W upon Q naught. Formula वही है, केवल यहां डिफरेंस नहीं है। इसका यूनिट भी जूल पर कूलाम या वोल्ट होता है। यह है पोटेंशियल। डिफरेंस ये है कि वो इन्फिनिटी से आ रहा चार्ज, इन्फिनिटी पे इलेक्ट्रिक फील्ड बहुत वीक था, उसको मालूम नहीं था इलेक्ट्रिक फील्ड मिलेगा, तो उसको कोई वर्क नहीं करना पड़ रहा था, हल्का फुल्का करना पड़ रहा होगा। जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर आया तब दिखाई पड़ा अरे कुत्ता बंधा है, अरे दादा काट खाएगा, तब उस पर फोर्स लगता है ज़्यादा। और इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ही है और वहीं पे मूव कर रहे हैं, दोनों में डिफरेंस ज़्यादा नहीं है। इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर ही मूव करना है, वहाँ इन्फिनिटी से लेके आना। अब आप कहेंगे इन्फिनिटी में इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं होता क्या? लगभग जीरो होता है। आपने E is equal to Q upon R square पढ़ा है ना, तो आर जब इन्फिनिटी हो जाएगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड वहां लगभग जीरो होता है। ठीक है, आप लिखिए इलेक्ट, अच्छा देखिए आप इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर लेके आ रहे हो, इलेक्ट्रिक फील्ड कौन जनरेट कर रहा है? एक charge जनरेट कर रहा है ना, उस चार्ज के बारे में हमको बात करनी पड़ेगी। इलेक्ट्रिक फील्ड कौन जनरेट कर रहा है? एक charge जनरेट कर रहा है। हमने जब electric field due to point charge बताया था तो हमने कहा था जो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट कर रहा है वो एक, एक चार्ज है जो पर्दे के पीछे छुपा हुआ है। अब उसको पर्दे के बाहर निकाल के हम ला रहे हैं, तो लिखिए electric potential due to a point charge, electric potential due to a point charge, electric potential due to a point charge. Point charge बोले तो एक छोटा सा चार्ज है जो इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट कर रहा है। अभी आप चार्ज, जो टेस्ट चार्ज को लेके आ रहे हो वो किसके अंदर लेके आ रहे हो? इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर। जैसे किसी गली में आप घुसे तो लोगों ने कहा चुप रहना, कुत्ता है यहां पर, कुत्ता दिख नहीं रहा आपको, लेकिन आप डर डर के चलेंगे कहीं कुत्ता तो नहीं है। बोले कहां है? बोले वो देखो बंधा हुआ है, वो बाहर निकल के आ गया। तो वो जो बाहर निकल के आया अब उसको हम पकड़ लेते, वही point charge है। तो ये एक point charge है प्लस क्यू, इसने अपने चारों ओर एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट कर रखा है। इससे आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है पी, जहां पर हमको electric potential निकालना है। जरा स्टेप बाय स्टेप होता ना, हौले हौले चलते रहिए, प्रूफ समझ में आ जाएगा। तो आपको एक टेस्ट चार्ज लेके आना पड़ेगा, कहां से?
इनफाइनाइट से कहां पे लेके आना पड़ेगा? पी पॉइंट तक। और ये देखना पड़ेगा कि उस टेस्ट चार्ज को लाने में कितना वर्क करना पड़ा, नहीं करना पड़ेगा। तो अब इन्फिनिटी तो हमको मालूम नहीं है, तो देखो ध्यान से, यानी हमको एक टेस्ट चार्ज को इनफाइनाइट से लेकर के आना पड़ेगा। हमने कहा सपोज एक पॉइंट ए है, यहां पर हम टेस्ट चार्ज को लेके आए। <clears throat> स्टेप इसे सुन-, सुनते जाओ, समझ में आ जाएगा। हम इस चार्ज को ए पॉइंट पे लेके आए और यहां से कितनी दूर पे, एक्स डिस्टेंस पे लेके आए। तो जैसे ये ए पॉइंट पे आया, इसने घूर के देखा, काहे हो, कहां चले आ रहे हो, तो इसकी वजह से इस पर एक फोर्स एक्ट करेगा कि नहीं करेगा? तो F is equal to कितना एक्ट करेगा? जो मैं बोल रहा हूं ये थोड़ा बहुत डायग्राम के बारे में लिखना भी पड़ेगा, और इतना भी मत लिख दीजिएगा कि एग्जामिनर मैथमेटिक्स ढूंढता फिरे। तो F is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon Q, Q naught upon X square. अब आपको इसको यहां से कहां तक लेकर के आना है? पी पॉइंट तक। अब जरा समझिएगा, अगर आपको एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक लेके आना है और फोर्स आपको मालूम है, वर्क आपको निकालना है, तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है? Force into displacement. क्या फोर्स हर जगह सेम है? तो जब फोर्स हर जगह सेम नहीं है तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट हम लगा नहीं सकते। तो अब क्या करें, हम पार्टिकल को थोड़ा सा डिस्प्लेस करते हैं वहां तक जहां तक हम मान लेते हैं कि फोर्स थोड़ी दूर तक तो कांस्टेंट रहेगा। जैसे इस पॉइंट पे हम हैं, हमारे ऊपर पांच जूल का फोर्स लग रहा है, थोड़ी दूर तक तो पांच जूल लगेगा, फिर फोर पॉइंट नाइन हो जाएगा, नहीं होगा। तो हमने कहा इसको थोड़ा सा डिस्प्लेस कर देते हैं ए से बी तक, कितना, डीएक्स डिस्प्लेस कर देते हैं। ये मान लेते हैं कि इस डीएक्स डिस्प्लेसमेंट करने में आपका फोर्स चेंज नहीं हो रहा है। तो वर्क डन, <clears throat> भाई आपको तो इन्फिनिटी से लेके आना है, अब हो क्या रहा है कि हर एक पॉइंट पे फोर्स चेंज है, तो धीरे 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 खिसकाएंगे उसको और धीरे धीरे वर्क निकालेंगे और सबको उठा के ऐड कर देंगे, यही करना है ना आपको। तो वर्क डन या small work done, small work done in moving the test charge Q naught कहां से कहां तक, फ्रॉम ए टू बी, उसको डी डब्ल्यू मान लिया। अब क्या फॉर्मूला होगा, जरा फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच एंगल कितना है, F d x cos 180, या फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में है तो यहां पर minus F into d x होगा। अब जरा एक बढ़िया सा क्वेश्चन बताओ, minus F into d x लिखें कि F into minus d x लिखें, क्या लिखें बताओ जरा, मैं वेक्टर की बात नहीं कर रहा हूं। Minus F into d x लिखें कि F into minus d x लिखें, <clears throat> बताइए। क्यों क्यों ऐसे ही? आर भी तो डिस्प्लेसमेंट है, वो तो निगेटिव हो सकता है भाई, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों निगेटिव हो सकते हैं। अगर मैं F, F dot D x लिखता हूं तो F D x cos 180 होता है। एफ निगेटिव करें या डी एक्स निगेटिव करें, चलिए यहां लगा दिया अलग बात, इन दोनों में कौन सही है? पक्का नहीं नहीं, वो एक अलग चीज है, वो, वो एफ करने के लिए ऐसा नहीं कहेंगे, जरा समझिएगा। अर्णव साहब कुछ बताएंगे आप? <clears throat> क्यों बोले सो मेनी थिंग तो हाँ हाँ जी हाँ, आप एक्चुअली इस फोर्स के बराबर फोर्स खुद लगा रहे हो तब इधर आ रहे हो ना, तो आपके ऊपर फोर्स एफ जो लग रहा है वो धक्का मार रहा है, आप उस एफ के बराबर अपोजिट फोर्स लगा रहे हो, तो एक्चुअली में आपका एफ किस निगेटिव किधर लगेगा, माइनस इसकी वजह से लगा है, डीएक्स की वजह नहीं लगा हुआ है। चलिए आपका आंसर सही था, लेकिन तर्क भी सही होना चाहिए ना। तो ये हो गया माइनस एफ डी एक्स, तो एफ बोले तो one upon four pi epsilon naught Q Q naught upon x square into d x, ये स्मॉल वर्क आपने किया। अब टोटल वर्क निकाल लेते हैं, कहां से कहां तक, इन्फिनिटी से लेकर के पी तक आने में। तो total work done, total work done in moving test charge कहां से कहां तक, from infinity to A, sorry infinity to P. जरा इसको नोट कर लीजिए, रब करेंगे हम। <clears throat> ये लॉजिक समझ में आ गई ना? बोले हम ये करेंगे ना, हम F D x cos 180 कर देंगे, वो भी सही है, लेकिन एक्चुअली में आप जिस फोर्स के वजह से आ रहे हैं वो हमने देखा।
तो टोटल वर्क डन निकालते हैं। तो टोटल वर्क डन का मेथड क्या होता है? W is equal to integral D W. कहां से पहले आप, पहले हम इन्फिनिटी में थे, फिर कहां पर आ गए? आर डिस्टेंस पे आ गए। भाई डिस्टेंस के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हो ना, तो आ गया इन्फिनिटी टू आर, ये हो गया आपका minus one by four pi epsilon naught Q Q naught upon x square D x. अब इंटीग्रल करना 11 से आप सीखे हैं, इसलिए हम अब दोबारा नहीं बताएंगे, डायरेक्ट मैं कर रहा हूं इसको। देखिए minus Q Q naught upon four pi epsilon, epsilon naught integral infinity to R, ये हो जाएगा x power minus two D x. और एक्स पावर एन का इंटीग्रल बताया गया है x power n plus one upon n plus one, याद आया सबको, मालूम है ना? और इंटीग्रल करने के बाद में लिमिट कैसे लिखते हैं, बाहर यहां लिमिट लगा देते हैं। तो W is equal to <clears throat> ये माइनस वन आएगा, इसको प्लस कर देगा तो आएगा Q Q naught upon four pi epsilon naught, ये एक्स पावर माइनस वन आएगा यानी वन अपान एक्स, तो लिमिट रखेंगे तो आएगा one upon R minus one upon infinity, ये जीरो होता है। तो W is equal to one upon four pi epsilon naught Q Q naught upon R. सावधान, हमने कहा टेस्ट चार्ज कहां पे है? इन्फिनिटी में है। टेस्ट चार्ज ने क्या कहा कि क्यू कहां पर है? इन्फिनिटी में है। सही मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं आप इन्फिनिटी में है, आप कह रहे हो हम इन्फिनिटी में, बात तो बराबर है, ठीक है। टेस्ट चार्ज यहां पे आके बैठ गया, वो कहेगा हम दोनों आर डिस्टेंस पे आ गए, तो यानी कि दोनों को आर डिस्टेंस पे लाने में आपको वर्क करना पड़ा, जो वर्क करना पड़ा वही पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो गया। तो एक टॉपिक भी प्रूफ हो गया, electrostatic potential energy. When two charges are placed at an infinity distance, then if we brought near to each other, we have to do work. That work is stored in the form of energy, that is electrostatic potential energy. एक डेरिवेशन भी हो गया, ठीक है। फिलहाल हमको electric Potential निकालना है, तो जब electric Potential निकालेंगे आप, electric Potential निकालेंगे तो V बराबर W by Q naught, Q naught से डिवाइड कर दो तो one upon four pi epsilon naught Q by R. याद करिए इलेक्ट्रिक फील्ड में आर स्क्वायर था, पोटेंशियल में आर होता है, आर स्क्वायर नहीं होता है। <clears throat>